है डेंट आए आज हम लोग डाईजेसिस सिष्टम के बारे में समझते हैं चलिए यदि हम लोग समझेंगे यहां पर डाईजेसिसिस सिष्टम के बारे में तो आप लोग जानते होंगे पाले से कि डाईजेसिस इस karडshift Lauren तंत्र जो होता है उसे हम एक हमारा संपूर धाचा जो मानों सरीर में कैसे मान लेते हैं कि भोजन हम लोग करते हैं और कैसे हमारे सरीर में पाचन की क्रिया पूर्ण होती है यही हम लोग क्या करते हैं कि पाचन तंत्र के अंत्रगत हम लोग इस्टडी या अर्ध्यन करते हैं अब हम बात करेंगे digestive system, वैसे तंत्र जो पाचन की क्रिया में भाग लेते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पाचन तंत्र के दोरान हम लोग क्या करते हैं, कि भोजन मान लेते हैं कठोर, पदार्थों को हम लोग ग्रहन करते हैं, आप लोग की छोटे-छोटे पदार्थों मे तोड़ करके यह पूरूरूप से पाचन की क्रिया को संपन कराती हैं अब यह कौन-कौन से इसमें भाग लेते हैं आईए हम लोग समझते हैं अब यहां पर देखेंगे कि यहां समाल लेते हैं कोई मनुष्य या मानो यह भोजन को ग्रहण करता है अपको अहर नाल जिसको इंग्लिप में अलंटि कैनल भी बोलते हैं आई से वकल के वीटी कहा जाता है दूख यहां खाली अस्थान उता है उसे कहाजाता है क्योंकि उसे हिंदी में हम लोग मुख कुछा के नम से जनते हैं अब यह जो होता है अब यहां पर देखेंगे भोजन इसी राष्टे से अब यहां समग्रहण किये अब यह इसी राष्टे से आएगा यह हमारा जो है यह आमासे या पेट है पेट को कई नामों से जाना जाता है इंग्लिस मीडियम वाले इसे क्या कहते हैं अब इसे इस्टमक के नम से जानते हैं लेकिन अब इसे हिंदी में हम कई तरह से जानते हैं अब देखिए एकाद लोग कहते हैं कि पेट एक वेक्ति कहते हैं उदर और साइंस कहते हैं इसे अमासे अब यहां पर देखेंगे कि जो अमासे होता है इसका पार्ट जो होता है थ् यह अब यहां पर तीन पार्टों में डिवाइद होता है मुख्य रुप से भोजन जो होता है इसी राष्टे में होता है और चार गंटे में मैं भोजन क्या हो जाता है पाचन की क्रिया संपन हो जाती है अब यहां पर पहले आता है तो यह भोजन का च्छाट कट करता है इसम अब यहां पर देखेंगे यहां पर देखेंगे कि यहां पर भोजन का आउसोसर नहीं होता है बलकि यहां पर कैसा पदार्थ है उसका देख रिख किया जाता है अब यहां से आता है यह पैलोरिक में यहीं पर क्या होता है भोजन का पाचन होता है और होने के बाद यह जितने अंग को जो आफ़सकता होती है यहिए से प्राप्त होता है ता आप लुग जानते होंगे इसे हम लोग क्या कहते हैं Large intestine नहीं कहा जाता है क्योंकि इसे बडरी आथ कहते हैं आईये इंटेस्टाइन होता है जिसे हम लोग छोटी आत कहते हैं अब देखिए ये बड़ी आत में जल का और सोस्तर होता है इसलिए कहा जाता है कि भोजन करने के तुरंत बाद पानी को ग्रहन नहीं करना चाहिए क्योंकि अपच्छ हो जाती है लेकिन 15 या 20 मिनिट के बाद जल को पीना चाहिए ग्रहंड करना चाहिए अब यह चोटी आथ जो है इसी में भौजन जो होता है इस्थी राता है अब यहांस देखिये यहांस से ले करके यहां तक लगभग मानौत सरीर में 12 फीत होती है अब यहां एलिमेंटरी कैनल की जो लेंथ होती हैं लंबाई जो होती हैं वो कितने होती हैं 32 फीट होती हैं बात करेंगे मीटर में तो आठ से 10 मीटर आठ से 10 मीटर होप आप लोग इतना समझ गया होंगे वेलकम थैंक यू वेरी मच